हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। अपने इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप स्ट्रिंग्स के साथ किस तरह से कंपैरिजन ऑपरेटर्स को यूज़ कर सकते हैं और साथ ही साथ हम दो इम्पॉर्टेंट फंक्शंस को भी डिस्कस करेंगे जो हैं ORD और CHR। हमने string के ऊपर भी कई वीडियोस बनाए हुए हैं, हमने उनकी लिंक आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अगर आप स्ट्रिंग्स को अच्छी तरह से समझना चाहते हैं तो I sure वो सभी वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल होंगी। अपने इस वीडियो को स्टार्ट करने के पहले हम आपको बता दें कि अगर आप हमारे चैनल में नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल सके। और अगर आपके पास कोई सजेशंस है जिसके थ्रू हम अपने चैनल को और भी अधिक बेहतर बना सकते हैं तो हमारा कमेंट बॉक्स आपके इंपॉर्टेंट सजेशंस के लिए हमेशा ओपन है। दोस्तों, यूट्यूब के साथ ही आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, उनकी लिंक्स आपको हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो और देखते हैं कि इस वीडियो में आपके लिए क्या कुछ खास है। दोस्तों, हम सभी कंपैरिजन ऑपरेटर्स को तो बहुत अच्छी तरह समझते हैं और इन्हीं कंपैरिजन ऑपरेटर्स को हम relational operators के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, हम आपको बता दें कि आप स्ट्रिंग्स के साथ में भी इन कंपैरिजन ऑपरेटर्स को यूज़ कर सकते हैं और ये कंपैरिजन बेस्ड होता है यूनिकोड वैल्यूज़ पर। इसके लिए string के हर एक character को वन बाय वन कंपेयर किया जाता है। स्ट्रिंग्स की इक्वालिटी और नॉन इक्वालिटी को चेक करना तो इजी है। इसके लिए हर एक character को दूसरे character से एग्जैक्टली मैच किया जाता है और यहाँ पर अपर केस और लोअर केस को भी कंसीडर किया जाता है। तो आइए अब हम एग्जाम्पल्स के थ्रू देखते हैं कि आप किस तरह से string की इक्वालिटी और नॉन इक्वालिटी को चेक कर सकते हैं। सबसे पहले एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो हमने यहाँ पर small a is equals to equals to small a को कंपेयर किया है। ये वैल्यू रिटर्न करेगा ट्रू क्योंकि दोनों साइड में सेम character है। सेकंड एग्जांपल में हम देखें तो हमने small a B C not equal to small a B C, ये रिटर्न करेगा फॉल्स। इसके लिए भी हमारा ऊपर वाला रीज़न ही परफेक्ट होगा। अब हम देखते हैं अपने थर्ड एग्जांपल को, तो हमने यहाँ पर small a B C is not equal to capital A B C, ये रिटर्न करेगा ट्रू क्योंकि लास्ट के दो character यहाँ पर सेम है बट स्टार्टिंग के लेटर्स में डिफरेंसेस हैं।
फोर्थ एग्जाम्पल की बात करें तो हमने यहाँ पर कैपिटल ए को स्मॉल ए के साथ कंपेयर किया है और ये वैल्यू रिटर्न करेगा फॉल्स, क्योंकि एक अपर केस में है और दूसरा लोअर केस में है। ये तो बात हो गई स्ट्रिंग्स की इक्वालिटी और नॉन इक्वालिटीज की। अपने वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें, आपके कमेंट से हमको पता चलता है कि हमें अपने चैनल में और क्या इम्प्रूवमेंट करनी है, इसलिए आप हमारे वीडियोस में कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए अब हम अपने वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जब हम दूसरे कंपैरिजन operators जैसे less than, greater than, less than equal to, greater than equal to को परफॉर्म करना चाहें तो इन कंपैरिजन्स के लिए इंटरनली लेटर्स के ऑर्डिनल वैल्यूज़ को कंपेयर किया जाता है। इन्हीं ऑर्डिनल वैल्यूज़ को हम यूनिकोड वैल्यूज़ के नाम से भी जानते हैं और इसे ही हम आस्की कोड भी बोलते हैं। टेबल में हमने कुछ कैरेक्टर्स और उनके ऑर्डिनल वैल्यूज़ को दिखाया है जो आपको हमारे अगले एग्जाम्पल्स को समझने में हेल्प करेंगी। तो आइए अब हम देखते हैं अपने कुछ एग्जाम्पल्स को। सबसे पहले एग्जाम्पल में हमने small a is less than capital A को कंपेयर किया है। यह वैल्यू रिटर्न करेगा फॉल्स क्योंकि स्मॉल ए की ऑर्डिनल वैल्यू कैपिटल ए के ऑर्डिनल वैल्यू से ज़्यादा है। सेकंड एग्जाम्पल में हमने capital A B C is greater than is capital A B को कंपेयर किया है। ये रिटर्न करेगा ट्रू क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड में एक एक्स्ट्रा character सी अवेलेबल है। अब हम बात करते हैं अपने थर्ड एग्जांपल की। तो यहाँ पर हमने small A B C is less than equal to small A B C और लास्ट में कैपिटल डी इसको कंपेयर किया है। ये रिटर्न करेगा ट्रू क्योंकि स्मॉल ए बी सी की ऑर्डिनल वैल्यू ज़्यादा है। लास्ट एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो हमने यहाँ पर small A B C D is greater than small A B C और लास्ट में कैपिटल डी लिखा है। कंपेयर करने के बाद ये वैल्यू रिटर्न करेगा ट्रू क्योंकि यहाँ पर लास्ट character में स्मॉल डी है और इसकी ordinal value right hand side वाले कैपिटल डी से ज़्यादा है।
अपने वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें, आपके कमेंट से हमको पता चलता है कि हमें अपने चैनल में और क्या इम्प्रूवमेंट करनी है, इसलिए आप हमारे वीडियोस में कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए अब हम अपने वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
अब हम देखते हैं अपने दो फंक्शंस ORD और CHR को कि इनको हम अपने python प्रोग्रामिंग में किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। ORD function का सिंटैक्स देखें तो हम इसके अंदर जो भी character पास करेंगे तो ये हमें उस character की ऑर्डिनल वैल्यू को रिटर्न करेगा। ठीक इसके अपोजिट CHAR के सिंटैक्स को देखें तो हम इसके अंदर जो भी इंटीजर वैल्यू पास करेंगे तो ये उस ऑर्डिनल वैल्यू के करस्पॉन्डिंग character को हमारे सामने डिस्प्ले करेगा। तो आइए देखते हैं ORD और CHR function के कुछ एग्जाम्पल्स, जिससे आपको ये क्लियर हो जाएगा कि आप इन फंक्शंस का किस तरीके से यूज कर सकते हैं।
दोस्त आया होगा, अगर हमारा ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल है तो इसे शेयर और लाइक करने के साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। दोस्तों, आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। आपके कमेंट्स और सजेशंस हमारे चैनल और वीडियोस के इम्प्रूवमेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसके साथ ही आप हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक में भी फॉलो कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारी वेबसाइट पर भी विजिट करके आप हमारे वीडियोस को देख सकते हैं। उन सभी के लिंक्स हमने आपको अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए। अब हम मिलते हैं अपने अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay at home, stay safe. Thanks for watching our channel and video.